नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, एक गलती मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा वीडियो। मैंने एक सवाल पूछा, इनमें से कौन सा स्टॉक आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? गलती मेरी है, आपकी नहीं। तो यहाँ पर आप लोगों ने जवाब दिया CDSL एक साइड से क्लियर विनर है, ठीक है। छप्पन परसेंट वोट चार में से किसी एक स्टॉक को मिल जाए तो ऑफकोर्स सी बात है वो सबको पसंद है, ठीक। CAMS BSE Indian Energy Exchange, CAMS Computer Age Management System और सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड, ये चारों ही स्टॉक्स बहुत बेहतरीन कमाल के हैं। मैं चारों का जिक्र करूंगा, लेकिन एक स्टॉक जिसने मेरा दिल तोड़ा है मैं उसके बारे में बताऊंगा, अपनी गलती बताऊंगा, मैंने उसमें क्या गलती की और हम आप सब क्या गलती करते हैं। कभी-कभी ये जो गलती होती है ना, ये हमको एक बड़ी चोट देती है। CDSL के बारे में कुछ कहना ही नहीं है, ओपनली मैंने इसके बारे में कई बार बात की हुई है, वीडियो अवेलेबल है चैनल पर, आप सर्च करोगे, मेहनत करोगे तो आपको मिल जाएगी। कई बार मैंने बोला है कि लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक होना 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 ही चाहिए आपके पोर्टफोलियो में। मैंने कुछ स्टॉक्स की एक लिस्ट भी बताई थी कि बिना इनके स्टॉक मार्केट चल ही नहीं सकता। वहाँ पर मैंने CDSL और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, कैम्स, इन तीनों ही स्टॉक्स को कवर किया था क्योंकि ये तीनों स्टॉक्स अवेलेबल थे बाइंग के प्राइस के हिसाब से, ठीक है। खैर, CDSL की बात ऐसी हो गई, पर्सनल पोर्टफोलियो का हिस्सा हो सकता है आपके लिए ये भी डिस्क्लेमर। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इस स्टॉक को लेकर मैं काफ़ी ज़्यादा लकी रहा हूँ, लकी ही कहूँगा क्योंकि मैं जहाँ भी, भी स्टॉक को सेलेक्ट किया हूँ वहीं से ये भागा है, चाहे वो चौदह नवंबर की बात हो, होली के आसपास की, चाहे वो दिवाली के आसपास की, दोनों ही केस में आप देख रहे हैं कितना बड़ा मोमेंटम आया। होल, दिवाली पर देखिए बढ़िया मोमेंटम आया, होली पर देखिए बढ़िया मोमेंटम आया, यहाँ तो कुछ ज़्यादा ही बढ़िया आ गया। हमने पहले ही प्रॉफिट बुक कर लिया, आपको मैंने यहाँ पर सलाह भी दी है प्रॉफिट बुक करने की। ये तो हो गई बात पोर्टफोलियो में डालने की, प्रॉफिट बुक करने की नहीं या हाँ, वो आप डिसाइड करोगे, ठीक। यहाँ पर हमको गिरावट मिली इसलिए हम इस स्टॉक को ऐड कर पाए। कैम्स जब इनका आईपीओ आया था तो उस वक्त भी मैंने आपको लगाने के लिए भी बोला था, काफ़ी बेहतरीन वीडियो मैंने इस पर बनाई थी, आपके लिए बोला था लॉन्ग टर्म के लिए आप इस, इस स्टॉक को रखो। ये MULTIBAGGER अगर नहीं भी बनेगा तो आपको 33% के आसपास का CAGR दिखा सकता है, मतलब कि जो निफ्टी की चाल रहेगी उससे लगभग डबल चाल ये चलेगा। मैंने आपको जब आईपीओ आई आईपीओ की वीडियो आई थी तो उस वक्त मैंने आपको ये बात बताई थी, लॉन्ग टर्म के लिए रखना है। खैर, ये स्टॉक वहाँ से लगभग लगभग डबल हो चुका है, टू एक्स हो चुका है और ये बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि ये स्टॉक जो है वो प्रीमियम पे लिस्ट हुआ था और सस्ता इशू नहीं आया था। फिर से बता दे रहा हूँ, इशू ना सस्ता था, उसके बावजूद महंगे पे लिस्ट हुआ, महंगे होने के बाद भी डबल हो जाना ये बहुत बड़ी बात होती है, ठीक। ये तो हो गई कैम्स की बात, लेकिन जहां पर मेरी गलती है वो है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। मैं पर्सनल लेवल पे बताऊं, मुझे ये स्टॉक इन सभी में से सबसे ज़्यादा पसंद है, कारण कभी बताऊंगा, लेकिन आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इसको मैं कोविड की जो भयंकर गिरावट आई थी ना भाई साहब, यहाँ पर, यहाँ पर भी मैं इसको नहीं खरीद पाया, मुझे ये स्टॉक सौ रुपये में चाहिए था। यहाँ से हमको सीख क्या मिलती, एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा छोटी क्वांटिटी में इस स्टॉक की यहाँ पर खरीद पाया था जब ये ब्रेकआउट दे रहा था यहाँ पर, वो भी एक बार के लिए लगा कि ये फेल ना हो जाए। खैर, बहुत छोटी क्वांटिटी में यहाँ पर खरीद पाया था क्योंकि मैं जनरली ब्रेकआउट पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं फील करता हूँ।
ऐसा नहीं है बिल्कुल ही कॉन्फिडेंस नहीं है, मैं कुछ स्टॉक सेलेक्ट करता हूँ, अब यही देख लीजिए भाग गया, लेकिन मैं क्वांटिटी नहीं ऐड कर पाया इसकी, ठीक है। पहले तो काफ़ी ज़्यादा कम क्वांटिटी थी, जो भी क्वांटिटी मैं लेता हूँ उस रेशियो में मैं सिर्फ यहाँ पर पाँच सात परसेंट ही क्वांटिटी रख पाया। और दूसरी सबसे बड़ी गलती कि हम जीवन में कुछ लोगों को, कुछ स्टॉक्स को बिल्कुल भाव नहीं देना चाहते, मतलब जितना वो डिजर्व करते हैं उतना भी हम उनको भाव नहीं देना चाहते। लेकिन मैं आपसे यहाँ पर यही रिक्वेस्ट करूँगा, लाइफ के केस में भी, स्टॉक मार्केट के भी केस में भी, कि कुछ स्टॉक्स, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारा भाव डिजर्व करते हैं। मैंने एक जिद ठान रखी थी, मुझे स्टॉक बहुत पसंद है, पर्सनल लेवल पे मैं उसके लिए वीडियो लेकर आऊँगा क्यों पसंद है। मैंने जिद ठान रखी थी सौ रुपये पे आएगा, मैं अच्छी खासी क्वांटिटी ऐड करूँगा, लेकिन ये स्टॉक नहीं आया। बड़ा क्रैश आया स्टॉक मार्केट में, ये स्टॉक गिरा ही नहीं, गिरा ही नहीं। इतनी बड़ी गिरावट काफ़ी होती है, लेकिन जिस हिसाब से पैनिक सिचुएशन थी मार्केट में, मुझे और बड़ी गिरावट की एक्सपेक्टेशन थी और ये नहीं हुआ। उसके बाद चला, कभी भी एक ऐसी गिरावट नहीं दिया, ना होली पे दिया ना दिवाली पे दिया कि मैं इसको एक कॉन्फिडेंस के साथ ऐड कर सकूं। यहाँ पर भी मैं सोच रहा था एक बार मुझे 300 के आसपास मिल जाए, नहीं मिला, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी आपके साथ, लेकिन यहाँ पर सीख क्या है हमारे आपके लिए, सीख क्या है कि हम जीवन में कुछ लोगों को कम भाव देते हैं लेकिन वो डिज़र्व ज़्यादा का करते हैं, समझ रहे हैं। तो उनको हमें सम्मान, भाव मतलब सम्मान देना चाहिए सही रेट पे। कुछ लोग महंगे होते हैं, वो और महंगे होते चले जाते हैं, तो अगर हम उनको सही समय पे सम्मान नहीं देंगे वो हमारे हाथ से फिसल जाएंगे। मुझे पता है कि आप लोग कहोगे सर इसके अलावा बहुत अपॉर्चुनिटीज़ थी, लेकिन जो मेरा यहाँ पर कॉन्फिडेंस था ना भाई साहब, उसने मुझे अंदर से एक वो फील करा दिया कि नहीं नहीं, आप इस स्टॉक मार्केट में कभी भी सही हो ही नहीं सकते हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट छोड़ दीजिए भाई साहब, आप अगर साठ पैंसठ परसेंट भी सही हो जाओ ना तो अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी मानना। जैसे कि मैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के केस में काफ़ी ज़्यादा लकी हूँ। जब भी मैंने इस स्टॉक को सिलेक्ट किया, जिनके पास होली पोर्टफोलियो होगा, दिवाली पोर्टफोलियो होगा, वो जाकर चेक करेंगे। चेक करने की जरूरत नहीं, मैंने तो ओपनली इसके बारे में बात भी की है कि मैंने इस, इस स्टॉक को यहाँ पर दिया है, यहाँ पर दिया है, दूसरे चैनल पर इससे रिलेटेड वीडियो है। लेकिन जहाँ पर मैं बिल्कुल गलत साबित हुआ, एक फिक्स लेवल करके कि मैं इस लेवल पर ही खरीदूंगा, तो वो स्टॉक था इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। क्या आपने ऐसी कोई गलती की है? क्या आप जरा बताओगे? देखो ये जो पुराना बुल रन चला है पिछले एक साल सवा साल का, इसमें ये कई सारी चीज़ें हुई होंगी आपके साथ, ये गलती कई लोग किए होंगे, लेकिन क्या आप उतने फुल कॉन्फिडेंस के साथ कहीं पर ये गलती कर बैठे हो, वो जरा बताना। बाकी जो लोग नए आए हो उनके लिए सीख मैं यही दूंगा, लाइफ में भी एक सीख याद रखना मेरी, कि हम आप सब बहुत तगड़ी पार्शियलिटी कर रहे हैं। जो हमारा सम्मान डिजर्व करते हैं हम उनको सम्मान दे नहीं पाते, और जो बिल्कुल भी सम्मान नहीं डिजर्व करते हम उनके आगे सर झुकाकर फिरते हैं। जैसे कि कोई रिश्तेदार हमको कुछ बोल दिया तो वहाँ पर हमारा सर झुक जाएगा, लेकिन हम अपने माँ बाप से भिड़ जाते हैं, जबकि हमें उनको भाव देना चाहिए। यहाँ पर बात आप कनेक्ट कर पाओगे तो बहुत अच्छी चीज़ सीख कर जाओगे। 120 वाला 360 70 पे ट्रेड कर रहा है। अब आप कहोगे कि स्टॉक मार्केट में ऐसे ऐसे स्टॉक्स हैं, 10 गुना ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, 12 गुना ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, आप क्या बात बता रहे हो। बात कॉन्फिडेंस की होती है मेरे दोस्त। जैसे कि गोल्ड पे अगर आप 5-6% रिटर्न कमा लेते हो, स्टॉक मार्केट में वही रिटर्न कमाना बहुत आसान है। मतलब कि उसके केस में आपने बहुत ज़्यादा कम रिस्क लिया है। गोल्ड में 6%, स्टॉक मार्केट में 15% बात बराबर होती है। वही चीज़ जो यहाँ पर 3 गुना ये करके दिखाया है, अन्य स्टॉक मुझे 6 गुना करके दिखा दे तो मेरे लिए बात बराबर है, क्योंकि मुझे यहाँ अपने पैसे पे ज़्यादा सिक्योरिटी नज़र आ रही थी। समझ रहे हो ना। बाकी मैंने आपको आप अपनी गलती बताई कि बहुत पसंद होने के बावजूद भी मैं एक लेवल फिक्स करके बैठा था, यहाँ आएगा तो खरीदूंगा, यहाँ आएगा तो खरीदूंगा, और वो लेवल कभी आया नहीं। तो यहाँ पर हमारे जो घर वाले हमको बार्गेनिंग सिखाते हैं ना, ना तेरा ना मेरा वाला हाल, वो हमको करना चाहिए कि भाई चल तू 100 नहीं आएगा, मैं तुझे 110 115 में ही खरीद लेता हूँ, क्योंकि तू 220 से गिरा हुआ है। अगली बार ऐसी कोई बड़ी गिरावट आए तो ऐसे स्टॉक्स को रडार पे रखिएगा। अपने साइड से मैंने आपको मोर देन 300 स्टॉक्स बता दिए हैं जो मुझे पसंद है, उसमें से 45-50 स्टॉक्स मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में भी हो सकते हैं। उसके अलावा दिवाली, होली, वैलेंटाइन, रिपब्लिक डे, ढेर सारे पोर्टफोलियोज हैं। फ्री का होली पोर्टफोलियो है, बबल प्रूफ पोर्टफोलियो है। इनमें से बहुत सारी videos free of cost available हैं इस चैनल पे, दूसरे चैनल पे, तो आप उसका एडवांटेज जरूर उठाइए। स्टॉक्स को रखिए अपनी रडार पे, उनके बारे में रिसर्च कीजिए। एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जाकर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का डिविडेंड हिस्ट्री चेक करो कि ये डिविडेंड कितना देते हैं। जाकर आप CDSL की डिविडेंड हिस्ट्री चेक करो, ये डिविडेंड कितना देते हैं। तो अगली बार अगर इनमें कोई मेजर करेक्शन आता है और ये सस्ते मिलते हैं तो आप इनको इग्नोर तो मत कीजिएगा बिल्कुल भी, क्योंकि जब चारों तरफ डर का माहौल होगा, जब अंधेरा कायम रहेगा, तो ये स्टॉक्स एक बहुत अच्छा लेवल आपको दे रहे होंगे। वही मौका होता है ऐसे स्टॉक्स में एंट्री लेने का, क्योंकि अच्छे स्टॉक्स बहुत रेयर चांसेस में सस्ते मिलते हैं, और जब वो सस्ते होने लगते हैं तो हमारा भाव बढ़ जाता है, नहीं नहीं और सस्ता हो जा भाई, और सस्ता हो जा, हम तुझे 100 रुपये पे खरीदेंगे। और फिर मेरी तरह पछतावा 3 महीने 6 महीने साल भर तक रहता है, आज तक का पछतावा है। लेकिन इस गलती से मैंने सीखा क्या था, मैं आपको एक स्टॉक बता देता हूँ, हैप्पीएस्ट माइंड्स। ये स्टॉक भी मुझे बहुत ज़्यादा महंगा लग रहा था, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ अपनी रिसर्च की, मैंने इस स्टॉक को बहुत सही समय पे आप लोगों को लेने के लिए भी बोला था, ओपनली इसके लिए भी वीडियो अवेलेबल है। हैप्पीएस्ट माइंड्स में मैंने ये गलती नहीं दोहराई, मैंने सोचा कि चलो ठीक है कोई बात नहीं, यहाँ पर कुछ चीज़ें होंगी। जब इसने ये टाइम करेक्शन दिखा दिया, उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो मैंने यहाँ पर क्वांटिटी ऐड कर ली। आपको भी बताया था इस स्टॉक को लेने के लिए, जाकर जब आईपीओ आया था वो वाली वीडियो भी देखिएगा, लॉन्ग टर्म के लिए क्या पॉइंट ऑफ व्यू था। तो उस गलती से यहाँ पर मुझे एक भरोसा मिला कि अच्छी चीज़ें उतनी सस्ती नहीं होंगी जितना आप चाहते हो, समझ रहे हैं। दुकान पे गए, आपको कोई चीज़ पसंद आ गई ना, तो आपको वही बीच का भाव लेना पड़ता है। जैसे हमारी मम्मी लोग जाती हैं ना कि बाज़ार में गई, दुकानदार बोला ये 500 रुपये का सामान है, मम्मी लोग कहेंगी 100 रुपये में देंगे। दुकानदार भी सोचता होगा कितनी ऊंची बात बोल दी आंटी जी ने।
लेकिन आप देखते होंगे कि मम्मी लोग वही सामान डेढ़ दो सौ में ख़रीद लेती हैं। हम मिडिल क्लास फैमिली की बात कर रहे हैं यार, कोई रईस आदमी हो तो वो बुरा ना मान जाए कि हम दुकानदारों पे अत्याचार वाली बात कह रहे हैं। तो मेरा तेरा बीच का लेवल ज़रूर ध्यान रखिएगा, खासकर जब आप इंडिया जैसे देश में हो जहां पर बुल रन की स्टोरी लॉन्ग रन में बिल्कुल इंटैक्ट हो। प्राइस करेक्शन, टाइम करेक्शन पे मैं काफ़ी बड़ी चर्चा आपसे करना चाहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है, इन्वेस्टोपीडिया पे आर्टिकल है, ज़रूर पढ़िएगा। हमने आपको अपनी गलती बताई और गलती बताना बहुत ज़रूरी भी था। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, और आपने अगर ऐसी कोई गलती की है ज़रा नीचे बताना, हम भी देखें आप कौन से स्टॉक को ऐसे इग्नोर कर गए और फिर बाद में बेवफाई वाला गाना सुन रहे हो। क्योंकि हम सब यही गाना गाते रह जाते हैं कि कुछ ऐसा कर कमाल की तेरा हो जाऊं, थोड़ा और गिर जा भाई, थोड़ा और गिर जा, कुछ ऐसा कर कमाल की तेरा हो जाऊं। कुछ स्टॉक जब ये कमाल करते हैं तो वो हमारे ही होके रह जाते हैं, ऊपर ही नहीं जाते, हम आपके तो हो गए। तो जो ऊपर भागने वाला होगा वो आपको आपका प्राइस कभी नहीं देने वाला, बीच का ही रास्ता निकालना पड़ता है। मिलेंगे फिर से, नमस्कार।